नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Samir Sharad Deshkar, मैं नागपुर शहर में रहता हूं और atomy india में एज ए डिस्ट्रीब्यूटर करके काम करता हूं। आज हम बात करने वाले भारतीय आहार के अनुसार सर्वश्रेष्ठ ऐसे कौन सा विकल्प है, ऐसा कौन से भारतीय आहार में जो व्यंजन बनते हैं उसमें ऐसा क्या विकल्प है जो वजन घटाने में मदद कर सकता है। जो लोग मोटे होते हैं, लेकिन उसके पहले मैं एक बात बोल दूं, आप सोच रहे होंगे अलग-अलग बदला बदला क्यों लग रहा है ना, थोड़ा सा आज अपने आप पे ग्रूमिंग किया हूं मैंने खुद पे, तो ग्रूमिंग के कारण थोड़ा सा मैं आपको बदला बदला दिख रहा हूँ। तो बात कर रहे थे हम, जो लोग मोटे होते उनको कोई चिढ़ाते, नॉर्मली आपने देखा होगा आपके दोस्तों में कोई होते तो मोटा कर, ए मोटे ए मोटे करके चिल्लाते या फिर चिढ़ाते बोले, या फिर कोई लड़की होंगी तो ए मोटी ए मोटी। हमारे घर में बहन भी होती है तो भी हम आवाज़ देते हैं, अगर मोटी होंगी तो ए मोटी कहाँ जा रही है। तो ये जो बात हम बोलते हैं मोटा या मोटी के नाम से जब चिढ़ाते तो कहीं ना कहीं मन में वो बात बैठ जाती है और हर किसी की चाहत होती है कि मुझे कोई इस नाम से ना चिढ़ाए, मुझे मेरा नाम रखा हुआ है माँ बाप ने तो मेरे नाम से क्यों नहीं मुझे बुलाते, मोटा या मोटी क्यों चिढ़ाते। ठीक है मैं मोटा बन गई या मोटा हो गया या मोटी बन गई तो इसमें मेरी क्या गलती, मेरे खान पान के कारण मैं हो गई। तो ये चिढ़ाना लोगों को पसंद नहीं है। तो एक कहानी बताता हूं मैं आपको, छोटी सी कहानी है। आपने एक पक्षी देखा होगा, गरुड़, चील, ठीक है, ईगल, जिसको ईगल करके बोला जाता है, उसके पीठ पे कौवा बैठता है और उसको चोंच मारते रहता है और उसको यानी उकसाने के लिए, उस तकलीफ देने के लिए उसको चोंच मारते रहता है। ईगल बड़ा शांत रहता है, वो क्या करता है, धीरे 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 ऊपर जाता है और इतना ऊपर जाता है, इतना ऊपर जाता है कि जहां कौवे को ऑक्सीजन लेने में तकलीफ होती है, क्योंकि कौवा बहुत ऊपर ऊंचाई पे उड़ नहीं सक-, उड़ नहीं सकता। चील उड़ सकता है यानी ईगल उड़ सकता है, लेकिन कौवा तो नहीं उड़ सकता ना। तो कौवा जहां उसको ऑक्सीजन लेने को तकलीफ होती है वहां अपने आप नीचे गिर जाता है। तो शांतपने, शांत तरीके से ईगल ने अपना काम किया। इसी शांत तरीके से आपको अपना वजन कम करना है और वजन कम करने के लिए मैं आपको दो तरीके बताने वाला हूं, एक हमारा पारंपरिक तरीका और एक प्रोडक्ट। एक इस वीडियो के बीच में एक ऐसा प्रोडक्ट बनाऊं, बताऊंगा मैं आपको जो प्रोडक्ट आपका 2 से 4 किलो 5 किलो वजन कम करने में आपकी मदद करने वाला है। भारतीय व्यंजन अपने विविध प्रकार के मसाले, जड़ी बूटी और अनेक तरह के व्यंजनों के लिए जाने जाते हैं, प्रसिद्ध हैं। भारतीय मसालों के अंदर में या जब भी खाना बनता है, व्यंजन बनता है तो अलग-अलग तरीके से जड़ी बूटी भी डलती है। इन सब के लिए भारतीय व्यंजन हर जगह दुनिया में प्रसिद्ध है। पारंपरिक भारतीय आहार जो था ना, वो सब्जियां हो गई, दाल हो गए, फल हो गए, जितने भी पौधों से मिलने वाली जो चीजें थी उनको खाने पे जोर देता था। और जो लोग मांसाहार करते थे उनको कहता था आप मांसाहार से जितना दूर रहे उतना अच्छा आपके सेहत के लिए, और आपकी सेहत हमेशा अच्छी रहेंगी अगर आप मांसाहार, मांसाहार से दूर रहे। और ऐसी सब्जियां, ऐसे दालें, यानी खड़े अनाज, इन सबको आपको ग्रहण करना चाहिए ताकि आपकी सेहत बनी रहे।
तो इस तरह आदर्श खाद्य पदार्थ क्या है? प्लांट बेस्ड फूड। हमारी भारतीय संस्कृति बताती है कि प्लांट बेस्ड फूड जो होते हैं ना, वो भारतीय खाद्य पदार्थों के अंदर पाए जाते, वो एक आदर्श फूड होता है। प्लांट बेस्ड फूड एक आदर्श फूड है जिसको हम अभी भूल चुके हैं। हमारे पूरे देश में आप घूमेंगे, अलग-अलग राज्यों में जाएंगे, अलग-अलग संस्कृति आपको मिलेंगी और हर जगह आपको प्लांट बेस्ड फूड खाने को मिलेगा। आप, आप छत्तीसगढ़ चले जाइए, छत्तीसगढ़ बहुत अच्छा समृद्ध स्टेट है, पूरा आजू बाजू में जंगल है और लोग वहां प्लांट बेस्ड खाना ही पसंद करते। और आज के तारीख में भले ही लोगों ने प्लांट बेस्ड खाना छोड़ दिया है, कम कर दिया हुआ है और मीट या फिर अदर तरह के जो भी फॉरेन वाले बात करें हम, आ, मैगी हो गया, नूडल्स हो गया, पिज़्ज़ा हो गया, इस तरह के जो फूड्स है उसको खाना चालू किया आज के बच्चों ने, और जिसके कारण हमारे देश में भी काफ़ी लोग मोटापे की तरफ अग्रसर हो रहे हैं। मोटापे में हमारे देश का भी नंबर तीसरा चौथे नंबर पे, हम पांचवें नंबर पे हमारा देश भी आने लगा है। और दूसरी बात क्या है, अगर आप प्लांट बेस्ड फूड खाते हो, मैं आपको डाइट बताने वाला हूं, लेकिन प्लांट बेस्ड फूड खाने से हार्ट अटैक हो गया, मधुमेह हो गया, दो तीन तरह के कैंसर हो गए और बहुत सारी बीमारी से आप दूर रह सकते हैं अगर आप प्लांट बेस्ड फूड खाते हो। लेकिन समस्या यह है कि इस प्लांट बेस्ड फूड पाने को भी या मिलने की भी बहुत बड़ी समस्या है, क्योंकि ऑर्गेनिक फूड हमको चाहिए। अभी के तारीख में आप देखोगे कि पंजाब के अंदर में एक स्पेशल कैंसर ट्रेन चलती है पंजाब से लेके। तो कैंसर ट्रेन क्यों चलती? क्योंकि लोगों ने वहां, वहां के जो किसान हैं उन किसानों ने इतना सारा पेस्टिसाइड्स यूज करते हैं उनके खेती के अंदर में, जिसके कारण वहां कैंसर का प्रमाण पूरे देश में सबसे ज्यादा है। तो ये कैंसर और दूसरे घातक रोग होते हैं ना, इसके लिए पेस्टिसाइड्स भी जवाबदार है। तो हमें पेस्टिसाइड्स को यूज कम करना चाहिए। मैं समझता हूं आज के आधुनिक खेती के अंदर में पेस्टिसाइड का यूज कम नहीं कर पाते लोग, लेकिन जितना कम हो, जितना निर्देश दिया हो, और पेस्टिसाइड कंपनी को भी यही अनुरोध करूंगा कि जितनी मात्रा लगती है उतनी मात्रा आप किसानों को देने के लिए बोलिए, क्योंकि आप 10 एम एल बीस एम एल लेने बोलते हो और दुकानदार उसको 50 एम एल करता है और किसान फिर उसको 100 एम एल तक मारता है, जिसके कारण पेस्टिसाइड की अधिक मात्रा खेती में जाती है और लोगों, और लोगों के लिए एक जहर बन रहा है ये पेस्टिसाइड। तो हमें स्वस्थ आहार के लिए क्या लेना चाहिए? स्वस्थ आहार के लिए हमको कंदमूल खाना चाहिए, ताजी सब्जियां खानी चाहिए, मोटे अनाज खाना चाहिए। इस तरह जो हमारे देश में बनता है इन सब चीज़ों को खाना चाहिए। बात करें, मैं बात करूं फलियां जो आती है, अलग-अलग तरह की फलियां आती है, फली सेम सेम जिसको हम बोले, उनको खाना चाहिए, लेकिन हम इस चीज़ को खाते नहीं है। फल फ्रूट्स खाना चाहिए और जितने भी मीठी चीज़ें, चीनी हो गई या अलग मीठी चीज़ें, उनको हमको शरीर से दूर करना पड़ेगा, उनको हमको अवॉइड करना होगा। तो अब सवाल ये उठता है कि क्या सही में आप वजन कम करना चाहते हो?
क्या आप सही में वजन कम करना चाहते हो? हो गया है शरीर हाथी समान, करना चाहते हो हिरण समान, तो मिलाओ फोन दिए हुए नंबर पे। और एक चीज बताता हूं, बहुत से लोगों का शरीर ऐसा भारी भरकम हो जाता है, उसके बाद भी ऐसा टाइट टाइट कपड़े पहनते हैं, ऐसी पूरी बॉडी दिखती है, हर चीज दिखती है, पूरा फैट दिखता है शरीर के अंदर से। उन लोगों के लिए बोलता हूं ये चीज, हो गया है शरीर भारी भरकम, हो गया है शरीर भारी भरकम, चलना हो गया दुर्भर दो कदम, चलना हो गया है दुर्भर दो कदम, चलने से है फूल जाती सांस, चलने से है फूल जाती सांस। तो देर ना करे, अभी से नहीं आज से ही अपना है हमारे वजन कम करने का फॉर्मूला। तो देर ना करे, आज से ही अपनाए हमारा वजन कम करने का फॉर्मूला। अभी मैं आपको एक फ्री डाइट प्लान बताता हूं। वजन तो आपको करना है, आप पैसा भी खर्चा करना नहीं चाहते, कोई बात नहीं जी, पैसा मत खर्चा कीजिए, लेकिन एक डाइट प्लान बताता हूं सोमवार से लेकर रविवार तक का। और एक डाइट प्लान को अगर आपने फॉलो कर लिया तो आप वजन 100% कम कर लोगे। तो ये डाइट प्लान को आपको हमेशा के लिए फॉलो करना है, ठीक है। अब ये आप पे निर्भर करता है कि आप ये डाइट प्लान फॉलो कर सकते हो या नहीं कर सकते। वजन कम करने अगर आपको करना है तो ये डाइट प्लान फॉलो करना होगा। डाइट प्लान अगर नहीं करना चाहते तो प्रोडक्ट लेना पड़ेगा हमारा, दो में से एक चीज तो आपको करनी ही पड़ेगी। तो डाइट प्लान मुझे याद नहीं है, तो डाइट प्लान मैं आपको पढ़ के बताने वाला हूं सोमवार से लेकर रविवार तक का, दिन के तीन खाने का। पहला होगा आपका नाश्ता, दूसरा होगा सुबह का खाना और तीसरा होगा रात का खाना। तीन के अलावा चौथा बार आपको कुछ भी नहीं खाना है, कुछ भी नहीं पीना है, ना चाय पीना है, ना दूध पीना है, ना कुछ करना है। इसके अलावा आपको कुछ नहीं करना है। ये डाइट प्लान में सिर्फ दिन में तीन बार ही आपको खाना है, सुबह का नाश्ता, खाना और रात का खाना। तो तीनों टाइम आपको क्या-क्या लेना चाहिए ये बताऊंगा और वो भी पढ़ के बताऊंगा, क्योंकि मुझे याद नहीं, क्योंकि मैं भाई डाइट फॉलो नहीं करता। मेरे पास मेरे कंपनी का प्रोडक्ट है, उसको मैं यूज करने वाला हूं वजन कम करने के लिए। तो सोमवार को आपको लेना है ब्राउन राइस की इडली विद सांभार। भोजन में लेना है होल ग्रेन की रोटी और सब्जी, और रात के खाने में लेना है आपको मिक्स वेज टोफू की करी और पालक का सलाद। यही खाना है, इसके अलावा कुछ नहीं खाना आपको। ये हो गया सोमवार का। मंगलवार को खाना है आपको चना दाल के पैनकेक बना लेना है, मिक्स वेजिटेबल लेना है और साथ में एक ग्लास दूध पीना है। खाने में खाना है आपको सुबह के छोले और ब्राउन राइस, इसके अलावा कुछ नहीं खाना है। रात के खाने में खाना है हल्की खिचड़ी और स्प्राउट। बुधवार को आपको सुबह के नाश्ते में लेना है एप्पल, दालचीनी और दूध के साथ बना दलिया।
एप्पल, दालचीनी और दूध के साथ बना दलिया, साथ में कुछ बादाम डाल देना उसके ऊपर में। सुबह के खाने में आपको खाना है होल ग्रेन की रोटी, mix veg with tofu. Tofu tofu के साथ मिक्स वेज करना है, पनीर के साथ नहीं करना, ध्यान रखना। और रात के खाने में खाना है पालक का पनीर, यानी पालक पनीर जो सब्जी बनती है वो, साथ में ब्राउन राइस, साथ में एक आधी सब्जी बना लेना आप। गुरुवार को, बुधवार तक पहुंच के गुरुवार को सुबह के नाश्ते में आपको लेना है दही के साथ स्लाइस वाले फ्रूट्स, यानी फ्रूट्स को टुकड़े कर लेना, उसमें दही मिलाना है, बाकी कुछ नहीं मिलाना। और सनफ्लावर के सीड्स आते हैं, आपने देखा होगा सनफ्लावर के जो बीज आते हैं ना काले वाले, उनको खाना है। साथ में खाने में खाना है आपको होल ग्रेन की रोटी और सब्जी, होल ग्रेन जो आते हैं उसकी रोटी और सब्जी। रात को खाने में खाना है चना मसाला। चना मसाला नाम सुन के आपको अच्छा लगा होगा, लेकिन एक ही नाम है। साथ में मिलेगा बासमती चावल, साथ में खाना चाहिए हरा सलाद, इसके अलावा कुछ नहीं खाना। शुक्रवार को खाना है आपको वेजिटेबल दलिया और एक ग्लास दूध। वेजिटेबल दलिया और एक ग्लास दूध सुबह के नाश्ते में लेना है। सुबह के खाने में लेना है brown rice with vegetable sambar. Vegetable का जो सांबार आता है उसके साथ में खाना है आपको ब्राउन राइस। और रात में खाना है टोफू करी विथ पोटैटो। आप जो टोफू करी बनाएंगे उसके साथ आप उबले हुए आलू खाइए, साथ में मिक्स वेजिटेबल खाइए। शनिचर को खाना है आपको मल्टीग्रेन पराठा। इसके पहले अपन होल ग्रेन पराठा खा रहे थे, लेकिन शनिचर को आपको चॉइस बदल दिया मैंने, आपको खाना है मल्टीग्रेन परा-, पराठा, अवाकाडो और स्लाइस पपया, जो पपैया आती है ना पपई, उसको खाना है। खाने में खाना है लार्ज सैलेड। अभी आपने सुबह तो खा लिया ना, अच्छा, तो अभी खाने में सुबह के खाना है लार्ज सैलेड खाना है विथ राजमा करी, और साथ में आपको किनोवा करके एक मिलेगा, ऑनलाइन मिल जाता है आपको, इसको लेना है। और शनिचर के रात में खाने में खाना है आपको चना दाल के पैनकेक, टोफू टिक्का मसाला, टोफू टिक्का मसाले के साथ में चना दाल के पैनकेक खाना है। संडे को, रविवार को सुबह खाना है आपको मैंगो का बकवीट दलिया, ऑनलाइन मिल जाता है, देख लेना आप, सुबह के नाश्ते में लेना है। दोपहर के खाने में लेना है होल ग्रेन की रोटी विथ वेजिटेबल सूप, और रात के खाने में खाना है आपको masala bake tofu with vegetable curry. अगर आप ये सब फॉलो कर सकते हो, अब सवाल ये उठता है कि आप इसको फॉलो कर सकते हो क्या? मैंने तो आपको सोमवार से लेके रविवार तक का चार्ट बता दिया, डाइट प्लान बता दिया। अगर ये डाइट प्लान आप फॉलो कर लिए तो आप वजन 100% कम कर लोगे। सवाल ये उठता है कि क्या आप ये कर पाओगे क्या? ये सब चीजें जो मैंने आपको बताया वो खा पाओगे क्या? क्योंकि कहीं भी यहां रोटी नहीं है, कहीं भी यहां नॉर्मल राइस नहीं है, आपको ब्राउन राइस ही खाना है। क्या इस निवाला जो है यहां डालने के बाद यहां से गले से नीचे उतर पाएगा?
सोच के देखो, जरा दिमाग पे जोर डालो। दिमाग पे जोर डालना बहुत ज़रूरी है। अगर दिमाग पे जोर नहीं डालोगे ना तो समझ में नहीं आएगा कि सही में हम कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, या वजन कम करने का जो सपना है वो सिर्फ सपना ही रह जाएगा। हम सिर्फ सपने में ही देख पाएंगे कि मैं वजन कम कर रहा हूं। अगर आप इसको फॉलो नहीं कर पाते, सीधी सीधी बात है, अगर ये डाइट चार्ट को अगर आप फॉलो नहीं कर पाते तो हम आपके लिए लेकर आए हुए एक रेडीमेड डाइट प्लान। कुछ नहीं करना है भाई साहब आपको। दिन के तीन खाने होते हैं, नाश्ता, सुबह का खाना, रात का खाना। नाश्ता और रात के खाने के साथ में सिर्फ उसको चेंज करना है। सुबह, सुबह का नाश्ता नहीं करना, रात का खाना नहीं खाना है आपको। जो प्रोडक्ट मैं आपको दूंगा ना, उस प्रोडक्ट को शेकर में डालना है, शेकर में पानी मिलाना है या दूध मिलाना और उस प्रोडक्ट को गिटक लेना, पी लेना, तो आपको दिन भर भूख नहीं लगेगी। सुबह का खाना पेट भर के खाना, रात को भी वही पीना। कम से कम एटलीस्ट दो तीन महीने आप एक कर लो। अगर जितना भी आपको वजन घटाने का आपका टारगेट है उस टारगेट के हिसाब से कर लो, और बाद में सिर्फ दिन में एक बार, सिर्फ दिन में एक बार नाश्ते के टाइम आपको लेना है, ताकि आपका वजन मेंटेन रहे। वजन मेंटेन रहने के लिए सिर्फ दिन में एक बार आपको इसको लेना है। बाकी टाइम आप जो नॉर्मल खाना है वो खाइए। ऐसा नहीं है आप मार्केट में सब कुछ खा सकते हो। बहुत से लोग आज के दौर में जिम में जाते हैं, फिर उसके अंदर में बच्चे बच्चियां भी है, मिडल एज वाले भी लोग हैं। क्यों जाते हैं जिम के अंदर में? ताकि उनको फिटनेस रहे। जब वो जिम में जाते तो बहुत से लोगों का सपना होता है कि सिक्स पैक्स, यहाँ उन्होंने शर्ट निकाला, बनियान खोली तो सिक्स पैक्स दिखे। अगर सिक्स पैक्स दिखना चाहते तो ट्रेनर क्या बोलता है? ट्रेनर कहता है बनाना है सिक्स पैक्स तो लेना होगा प्रोटीन वाली डाइट। माँ कहती है मेरे पास नहीं है प्रोटीन वाली डाइट। हम कहते हैं माँ चिंता की कोई बात नहीं, हम लेकर आए आपके लिए प्रोटीन वाली डाइट। तो प्रोडक्ट का नाम नहीं सुनना चाहोगे? प्रोडक्ट का नाम है atomy balance life. प्रोडक्ट के नाम पे गौर करो, आखिरी में लाइफ लिखा हुआ है, पहले बैलेंस लिखा हुआ है। बैलेंस लाइफ ये प्रोडक्ट का नाम है, प्रोडक्ट के नाम के अंदर ही जादू है। अगर आप चाहते हो वजन कम करना तो अपनाना होगा atomy balance life. अगर सही में आप चाहते हो वजन कम करना, सही में चाहते हो मोटापे से छुटकारा पाना, तो अपनाना होगा atomy का बैलेंस लाइफ। अब इसके अंदर में क्या है, ये जो atomy balance life है इसमें क्या है? भारतीय व्यंजन या भारतीय तरीका जो बताता है कि आपको वजन कम करने के लिए क्या लेना चाहिए, वही तरीका और वही स्वाद, उसी तरह का लगभग स्वाद आपको आएगा atomy balance life लेने से।
Atomy Balance Life में आठ तरह के अनाज है, चार तरह की सब्जियां हैं, साथ में है विटामिन, साथ में मिनरल, साथ में है प्रोबायोटिक, साथ में है प्रीबायोटिक, साथ में है तुलसी के बीज, साथ में है तुलसी के बीज, साथ में है फाइबर, साथ में हर्बल एक्सट्रैक्ट। तो इस तरह के जो महत्वपूर्ण इंग्रेडिएंट्स है जो हमारे भारतीय व्यंजनों के अंदर यूज होते थे, वो सभी तरह के व्यंजन हमारे Atomy Balance Life के अंदर में। और जस्ट आपको एक शेकर में लेना है, दूध डालना है या पानी डालना है, मिक्स करना है, शेक करना है और पी जाना है। जिनको वजन कम करना है उनको दिन के दो बार ये लेना है, सुबह का नाश्ता और रात का खाना इसके साथ खाना है। जो लोग जिम में जाते, जब भी जिम में जाते तो जिम में जाने के पहले या जिम में आने के बाद इसको ग्रहण करना है। अगर दिन में दो बार या तीन बार ग्रहण कर सके तो बहुत ही अच्छा होगा। जिनको सिक्स पैक बनाना है, जिनको बॉडी बनाना है, इस तरह से डोले शोले दिखाना है ना, उन लोगों के लिए बहुत अच्छा प्रोडक्ट है ये। तो फिर मत करो देर, मौका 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 मिलता है सिर्फ एक बार। पाकिस्तान करता है इस मौके का इंतजार बार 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 बार। आपने एक टीवी में ऐड देखा होगा, मौका मौका मौका, जब भी भारत और पाकिस्तान की मैच होती है ना, तो इसमें मैं लिंक इसलिए किया भारत और पाकिस्तान का कि जो लोग मोटे हैं वो चाहते तो है कि मैं वजन कम करूं, वजन कम करूं, वजन कम करूं, लेकिन वजन कम करने के लिए कोई उनको तरीका ही नहीं मिलता। जितने भी डाइट प्लान होते हैं वो डाइट प्लान को फॉलो करना इतना आसान नहीं है, बहुत तकलीफ वाला है, क्योंकि हमारे जो शरीर के अंदर में जो अभी तक हमको खाने की आदत हो चुकी है, ये जीभ के जो चोचले हम पुराते आए हुए उसके कारण, या हमारे भारतीय खाने में जो स्वाद होता है उसके कारण हम ये कर ही नहीं सकते डाइट प्लान को फॉलो। और डाइट प्लान को जो फॉलो करना, जो तरीका मैंने आपको डाइट प्लान को फॉलो करने के लिए जो बताया आठ दिन का, लेकिन सोमवार से लेकर रविवार तक का, अगर उसको आप फॉलो करेंगे तो आपके शरीर के अंदर में विटामिन मिनरल जितने भी चाहिए वो सब जाएंगे। लेकिन एक टाइम भूखा रहना, एक टाइम सिर्फ सलाद खा के रहना, इस तरह की चीजें मत कीजिए आप, ये आपके सेहत के लिए हानिकारक हो सकते हैं और ये हो नहीं सकता, मालूम है हम लोग नहीं कर सकते। इसीलिए Atomy Balance Life एक पर्याय आपके लिए लेकर आए जो आपको भूख नहीं लगने देगा, आपके भूख को एहसास को दबाए रखेगा और साथ ही साथ जितने भी शरीर को मिनरल्स, विटामिन, प्रोटीन सब चाहिए वो उसकी पूरी की पूरी मात्रा आपको प्रोवाइड करेगा। साथ ही साथ प्रोबायोटिक देता है, साथ ही साथ प्रीबायोटिक देता है, यानी आपके पेट का, स्टमक का भी ख्याल रख रहा है, साथ में फाइबर भी है वो भी पेट का ख्याल रख रहा है, यानी आपके शरीर का कुल मिला के पूरा ख्याल रखने वाला ये प्रोडक्ट है। तो इस प्रोडक्ट को आपको अपनाना चाहिए अगर सही में चाहते हो, क्योंकि वजन कम करने का मौका आपके पास आया हुआ है और इस मौके को आप खोना नहीं चाहते, क्योंकि ये मौका बार-बार नहीं आता। एक मौका आपके दरवाजे पे आया हुआ है, इस मौके को तुरंत पकड़ लो।
झपट के पकड़ लो इस तरह से, ताकि ये मौका आपके हाथ से ना छूटे। तो ये वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा, और जिस किसी को भी ये प्रोडक्ट चाहिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर में पूरा डिटेल्स दिया हुआ है, वहां आप कांटेक्ट कर सकते हैं, वहां से मुझे फ़ोन मिला लीजिएगा। मैंने बताया आपको कैसे फ़ोन मिलाना, तो एक फ़ोन मिला लीजिएगा ताकि मैं आपको प्रोडक्ट कहाँ मिलेगा, कैसे मिलेगा, कैसे आपके घर पहुँचेगा, ये सब चीज़ें आपको बता सकूँगा। इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए ताकि लोगों तक ये जानकारी पहुंचे, और हमेशा मैं आपके लिए कुछ नया नया लेकर आने की कोशिश करते रहूँगा। नमस्कार, जय श्री राम, धन्यवाद।